नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे dulcoflex tablet के बारे में, जो कि एक लेक्सेटिव है। dulcoflex tablet का उपयोग कब किया जाता है वो इस वीडियो में हम बात करेंगे, कितनी बार इसका उपयोग करना चाहिए और कब इसका उपयोग नहीं किया जाता है वो इस वीडियो में हम बात करेंगे। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। मैं हूं आपका दोस्त प्रजापति विकास। तो चलिए आज बात करते हैं dulcoflex tablet के बारे में। dulcoflex tablet जिसके अंदर बिसाकोडिल है, ये एक प्रकार का लेक्सेटिव है। तो जब भी कब्ज हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, तब उसके उपचार में ये dulcoflex tablet यूज़ की जाती है। अब देखिए, जब कब्ज हो जाती है या कॉन्स्टिपेशन होता है तब क्या होता है कि पेट में गैस भी हो जाती है और पेशेंट को अनकंफर्टेबल फील होने लगता है। जो स्टूल होता है वो हार्ड हो जाता है। तो कॉन्स्टिपेशन के उपचार में ये जो बिसाकोडिल की tablet है, जिसका ब्रांड नेम डल्कोफ्लेक्स है, ये यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं कितनी बार इसका उपयोग किया जाता है और कैसे उपयोग किया जाता है। dulcoflex tablet का उपयोग खाना खाने से पहले किया जाता है और ये tablet एक ही बार यूज़ की जाती है। ज़्यादा अच्छा रहता है जब आप इसका उपयोग इवनिंग के टाइम करते हो खाना खाने से पहले, तो इसके बेटर रिजल्ट मिलते हैं। अब बात करते हैं कब इस tablet का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो देखिए, जब आपका पेट दर्द होने लगता है या पेट दर्द पहले से हो रहा है, उस दौरान इसका उपयोग नहीं करना है। साथ ही साथ अगर किसी को दस्त हो गई है, डायरिया हो गया है पहले से ही और कब्ज के दौरान ये जो tablet होती है ये यूज़ नहीं की जाती है। और अगर आंतों में सूजन आ गई है तो भी इस tablet का यूज़ नहीं करना चाहिए। सो आपको समझ में आ गया होगा dulcoflex tablet का उपयोग कब किया जाता है, कितनी बार किया जाता है और कैसे किया जाता है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिएगा या फिर आप फार्मेसी से भी कंसल्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.